नमस्ते दोस्तों, आपके अपने चैनल Silaai Sakhee में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में हम सीखेंगे टू पीस कटोरी। साइज हमारा बयालीस इंच का है। तो चलिए समय न गंवाते हुए शुरू करते हैं। तो देखिए पेपर को हमने डबल फोल्ड कर रखा है। अब इसमें हम लंबाई लेंगे इस तरफ से। लंबाई हमारा तैयार जो है चौदह इंच पे है, हम दो इंच इसमें बढ़ा के लेंगे यानी सोलह इंच पे लेंगे। तो टू पीस कटोरी हम बता रहे हैं आपको। तो यहाँ से दो इंच हमने मार्जिन रखा है, चौदह पे हमको तैयार चाहिए। ये लाइन को हम सीधा कर देंगे इस तरफ से। अब देखिए शोल्डर, शोल्डर हम यहाँ से छः इंच लेंगे। तो यहाँ से हम छः इंच पे निशान लगाएंगे। तो यहाँ पे अब हम आर्मोल भी छः इंच रखेंगे। तो यहाँ से तो आर्मोल हमारा यहाँ पे छः इंच आ रहा है। अब ये लाइन को हम सीधा कर देंगे। तो शोल्डर जितना है उतना आपको आर्मोल लेना है। छः इंच हमने शोल्डर रखा और छः इंच आर्मोल है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे, यहाँ पे हमारा चेस्ट आएगा। अब बयालीस का वन फोर्थ आएगा, साढ़े दस इंच आएगा। तो साढ़े दस इंच पे हम निशान लगाएंगे। तो साढ़े दस इंच हमारा कहाँ पे आ रहा है वो देखेंगे। ये देखिए साढ़े दस इंच हमारा यहाँ पे आ रहा है। अब यहाँ से हम डेढ़ इंच मार्जिन रखेंगे। तो ये देखिए डेढ़ इंच हमारा मार्जिन यहाँ पे आ रहा है। ये लाइन को हम सीधा कर देंगे इस तरफ से और इसको भी हम पूरा ले लेंगे। ये देखिए अब यहाँ से हम गला रखेंगे। गला हम ढाई इंच रखेंगे। तो यहाँ पे हम ढाई इंच पे निशान लगाएंगे। अगर आपको इस तरह क्रॉस में नापना है तो जैसे साढ़े छः चाहिए तो साढ़े छः इंच पे निशान लगाना है, ठीक है। अगर आपको इस तरफ से नापना है तो गोलाई में आधा इंच बढ़ जाती है। अभी हमको छः तैयार चाहिए तो हम साढ़े छः रखेंगे इस तरफ से सीधा सीधा में। तो हम यहाँ पे साढ़े छः इंच पे निशान लगाएंगे और यहाँ से हम ढाई इंच देख लेंगे हमारा कहाँ पे आ रहा है, वहाँ पे निशान लगा देंगे इस तरफ से। और ये लाइन को हम मिला देंगे। ये देखिए यहाँ से। अब इसको हम गोलाई दे देंगे। तो ये देखिए वहाँ गोलाई हो गया। अब इसमें हम योक निकालेंगे।
तो योक हमारा यहाँ से हम चार इंच रखेंगे यहाँ पे, और यहाँ पे हम ढाई इंच रखेंगे। ये देखिए ढाई इंच हमारा यहाँ पे आ रहा है। और ये जो हमने यहाँ पे साढ़े दस इंच था, डेढ़ इंच मार्जिन रखे थे, वो लाइन को हम सीधा करेंगे। तो देखिए साढ़े दस इंच बयालीस का वन फोर्थ हमारा यहाँ पे आया था, ये लाइन को हम सीधा कर देंगे, इस तरफ से हम सीधा कर देंगे ये लाइन को। ये हमारा मार्जिन हो गया। अब देखिए यहाँ से हम इसको हम ऐसा क्रॉस में ले लेंगे, ये हमारा योक हो गया। अब देखिए यहाँ से हमको दो इंच छोड़ना है, दो दो इंच छोड़ के, और यहाँ से भी देख लेंगे दो इंच हमारा कहाँ पे आ रहा है, यहाँ पे आ रहा है। अब ये लाइन को हम इसमें मिला देंगे इस तरफ से, ठीक है। ये हमारा मार्जिन है और ये हमारा जो है चेस्ट का चौथा भाग यहाँ पे आ रहा है साढ़े दस इंच पे। तो साढ़े दस में हमने यहाँ पे दो इंच कम किए हैं। अब देखिए यहाँ से पाँच इंच हमको लेना है, कितना लेना है, पाँच इंच। तो पाँच इंच हमारा यहाँ पे आ रहा है। अब इसको हम गोलाई देंगे, तो हम कटोरी निकाल रहे हैं, इस तरफ से हमको गोलाई देते हुए हमको इसमें मिला देना है। ये देखिए तो हम गोलाई मिला दिए। अब क्या करेंगे, इसका हम मिडल निकालेंगे। तो इसका मिडल कितना हमारा साढ़े आठ इंच आ रहा है, तो इस तरफ से हम हाफ कर देंगे। तो आपको ऐसा हाफ करके लगा लेना है। यहाँ से हम तीन इंच लेंगे, तीन इंच पे निशान लगा देंगे। अब ये लाइन को हम सीधा कर देंगे इस तरफ से। अब ये लाइन को यहाँ से सीधा लेंगे, ये देखिए यहाँ से, यहाँ से हम गले की तरफ से एक इंच लेंगे यहाँ पे, और यहाँ से हमको डेढ़ इंच लेना है। तो डेढ़ इंच हम यहाँ पे आ रहा है हमारा एक कॉर्नर से, ये देखिए। अब इसको हम क्या करेंगे, इसमें मिला देंगे। ये जो हमने यहाँ पे मिडल का पॉइंट लिए थे इसमें मिला देंगे। तो इस तरफ से आपको मिला देना है और ये पार्ट को भी मिला देना है। ये देखिए अब इसका हम कटिंग कर लेंगे। तो ये देखिए इसमें हमने फोल्ड किए थे पहले ये पार्ट, अभी इसमें हम निकालेंगे यहाँ से। ये देखिए कटोरी, ये बहुत आसान तरीका है। आप ये कटोरी बहुत अच्छी बैठती है, टू पीस कटोरी है। आपको हम कुछ नए तरीके से बताए हैं, इसकी फिटिंग बहुत अच्छी आती है। ये देखिए यहाँ से हमको ये कटोरी को कटिंग करना है। ये देखिए इस तरफ से, ठीक है। अब यहाँ से हम गला निकाल देंगे, ये गला निकल गया है। अभी हम कटोरी पर निकाल रहे हैं अभी, तो इसमें हमको कटोरी मिलेगा और योक मिलेगा। अभी फ्रंट हम आपको बताएंगे फ्रंट कैसे निकालेंगे। तो सबसे पहले ये देखिए, ये जो हमने यहाँ से गले की तरफ से एक इंच लिए थे, यहाँ से डेढ़ इंच लिए थे, ये चीज़ ये हमारा कट के निकल जाएगा इस तरफ से, और यहाँ से भी निकल जाएगा। तो ये देखिए ये चीज़ निकाल दी है हमने दोनों पार्ट का। अब यहाँ पे हमको ये देखिए जो हमारा कटोरी है यहाँ से, अब यहाँ से हमको पाव पाव इंच का टक्स लगाना है। ये देखिए पौने एक इंच, ठीक है, पाव इंच। तो यहाँ से हम पौने एक इंच पे निशान लगाएंगे और ये निशान को हम इसमें मिला देंगे। जब आप सिलाई मारेंगे तो यहाँ तक ही आपको मारना है, आधा इंच के यहाँ तक पे। फिर इसके बाद ये मार, यहाँ से इसको लेंगे, यहाँ से। तो देखिए हमारा ये टू पीस कटोरी की कटिंग है। अभी हम इसमें योक निकालेंगे। तो हम पूरा ले लेते हैं मार्जिन के साथ, जो रहेगा लास्ट में इसको कटिंग कर देंगे। ये देखिए एक कमर के हिसाब से फिटिंग होता है योक, ठीक है। ये हमारा योक निकल गया। अब इस पेपर को आपको इसी तरह रख लेना है। ये देखिए, तो ये देखिए हमारे ये जो गले की कटिंग थी, यहाँ से हमारी ये कटोरी निकल गई। हमको कटोरी अलग से नहीं बनाना है, सेम इसी में देखिए ये जो है इसमें आपको कम ज़्यादा कुछ नहीं करना, इसी तरह आपकी कटोरी बनेगी, टू पीस कटोरी। और देखिए यहाँ से हमने योक निकाल लिए हैं। अब इसी में हमारा फ्रंट निकलेगा। देखिए तो हमने आपको बोले थे डबल पेपर रखे हैं, तो ये देखिए हमारा ये सिंगल में हमारा कटोरी निकला। अब इसमें हम फ्रंट निकालेंगे, तो फ्रंट हम कैसे शेप देंगे हम वो आपको दिखाएंगे अभी।
तो देखिए यहाँ से आधा इंच हम लेंगे अंदर की तरफ से, और यहाँ से ये आर्मोल है जो यहाँ से ऐसा हम शेप देते हुए हम इसमें मिला देंगे, ठीक है। अब यहाँ से हमको ढाई इंच लेना है। कितना लेना है? ढाई इंच। ये जो चेस्ट हमारा है बयालीस इंच का है, तो इसमें हम ढाई इंच रखेंगे, तो यहाँ से हम ढाई इंच लेंगे, ठीक है। यहाँ से हम एक इंच का शेप देंगे, तो एक इंच हमारा यहाँ पे आ रहा है, ठीक है। अब देखिए ये पार्ट को, ये देखिए हमारा ये मार्जिन था। अब यहाँ से हमको दो इंच लेना है, तो दो इंच हमारा यहाँ पे आ रहा है, ये देखिए, तो दो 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 इंच हमारा यहाँ पे आ रहा है, ये देखिए यहाँ पे ये हमारा डेढ़ था, यहाँ पे दो इंच आ रहा है। यहाँ से आपको दो लेना है और इस कॉर्नर से आपको ढाई इंच रखना है, यहाँ से आपको एक इंच रखना है। ये देखिए यहाँ से एक इंच हमारा। अब इसको हम क्या करेंगे, यहाँ से शेप दे देंगे। ये हमारा गला है, ये देखिए इस तरफ से हम शेप दे देंगे, तो इसमें हमारा फ्रंट निकल जाएगा यहाँ से, ठीक है। अब हम फ्रंट निकालते हैं। देखो ये पेपर ऐसे रखना है आपको, इसमें हमारा कटोरी निकला है इसलिए हम इसमें बढ़ा लिए थे। अब इसमें हम फ्रंट निकालेंगे। तो ये जो है ये आर्मोल है, एक इंच का हमने आपको बोले यहाँ से आधा इंच का ऐसा शेप दे के आपको इस तरफ से निकाल लेना है। इसको अच्छे से आपको रखना है। ये देखिए इस तरफ से। अब यहाँ से हम तो ये देखिए गले की तरफ से अब देखिए यहाँ से हम लेंगे, तो आपको इसे अच्छे से देख लेना है। यहाँ पे हम एक बार आपको फिर रिपीट कर रहे हैं, यहाँ से एक इंच, यहाँ से ढाई इंच, यहाँ से हमने दो इंच लिया। अब इसको हमारा फ्रंट निकल रहा है।
तो देखिए ये जो कटोरी का पार्ट था इसको हम हटा देंगे, ये हमारा फ्रंट मिल गया। देखिए हमारा ये फ्रंट निकल गया और ये हमारी जो टू पीस कटोरी है ये देखिए, तो ये हमने पैटर्न निकाला है, मतलब इस तरह से डायग्राम। तो इसको हम कपड़े पर रखेंगे, डबल डबल निकलेगा हमारा कपड़े पे। तो इस तरफ से हम पैटर्न बनाते हैं। तो ये देखिए ये कपड़ा कैसे जॉइंट होगा हम आपको दिखा दे रहे हैं। ये देखिए यहाँ से हमारा पाव पाव इंच का पहले सबसे पहले इसको टक्स लगाएंगे, फिर ये यहाँ से जॉइंट हो जाएगा और यहाँ से हमारा योक लगेगा। और ये जो पार्ट है इस तरफ से आएगा, यहाँ से गले की तरफ से आएगा। तो ये देखिए हमारी ये टू पीस कटोरी की कटिंग यहाँ पे हो गई है। अब मैं आपको बाही बताऊंगी। तो अब हम बाही बताएंगे। चेस्ट का ये देखिए इधर से हमारा बंद है, चेस्ट का चौथा भाग लिया जाता है। तो बयालीस इंच का है, बयालीस का वन फोर्थ हमारा आएगा साढ़े दस इंच। तो साढ़े दस इंच हमने यहाँ पे लिए हैं। और यहाँ से देखिए अगर आपका अस्तर का ब्लाउज है तो आपको एक इंच बढ़ाना है, बिना अस्तर का है तो डेढ़ इंच बढ़ाना है। तो ये अस्तर का मैं आपको बता रही हूँ, हमको चार तैयार चाहिए तो हमने यहाँ से पाँच इंच लिए हैं। अब यहाँ से देखिए ढाई इंच लेंगे, ढाई इंच हम रखेंगे शेप के लिए। तो यहाँ से ढाई इंच पे हम निशान लगा देंगे यहाँ पे, ये देखिए। अब यहाँ से एक इंच, यहाँ से और यहाँ से डेढ़ इंच यहाँ से। अब इसको हम शेप देंगे, यहाँ से इस तरफ से शेप देते हुए हम इसमें मिला देंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे हमारा आता है दंड घेर। तो दंड घेर हमारा जो है सात इंच है तैयार, ठीक है। तो ये डबल में जैसे गोलाई में जो चौदह इंच है, चौदह का हाफ आएगा सात इंच आएगा। तो यहाँ पे हम सात इंच पे यहाँ पे निशान लगा देंगे। तो इसी तरह आपका जो भी साइज रहेगा आपको उस हाफ लेना है। तो यहाँ से डेढ़ इंच का आपको मार्जिन रखना है। अब इसको हम इस तरफ से क्रॉस में मिला देंगे। अब देखिए यहाँ से यहाँ से हमने सात इंच लिए और यहाँ से हमको आठ इंच लेना है। तो आठ इंच पे यहाँ पे हम एक निशान लगा देंगे। तो यहाँ से अभी ये हम पहले सबसे पहले हम इसको निकालेंगे, जो हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है पेपर है निकल जाएगा इस तरफ से। अब यहाँ से हम इस तरफ से शेप देते हुए यहाँ पे निकाल देंगे। अब देखिए यहाँ पे हमने आठ इंच में निशान लगाए थे, यहाँ पे एक कट करेंगे इस तरफ से, ये हम कट कर दिए। अब देखिए यहाँ से दोनों पार्ट में कट लगना चाहिए, एक में ही लगा, ये देखिए दो हो गया। अब क्या करना है, इसको एक पहले वाला पार्ट को उठा लेना है और ये दूसरे पार्ट पे यहाँ पे ऐसा इस तरफ से आपको रखना है, तो आपका शेप अच्छे से आ जाएगा। ये देखिए इस तरफ से रख के अब यहाँ से हम शेप दे देंगे।
ये देखिए शेप दे दिए, ये हमारा निकल गया। अब इसको हम दोनों मिलाएंगे। ये देखिए तो इस तरफ से ये देखिए यहाँ से शेप दे दिए हो आ गया हमारा, ठीक है। तो ये हमारी बाहें की कटिंग हो गई है। तो आज के वीडियो में हमने सीखा टू पीस कटोरी ब्लाउज की कटिंग। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, Subscribe कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। समझे, सीखे, सफल बने। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में।